है आज हम डिसकस करेंगे इसे प्रिविएस लेक्चर में हमने क्या था है इसे हैं एक्ट्रिक क्रण्ट के जब किसी वायर के थूप करन्ट फ्लो करता है तो उसमें हीट पर द्यूज होती है उस एफेक्ट को हम कहते हैं हीटिंग एफेक्ट ओफ इलेक्ट्रिक क्रण्ट उसके अंदर फिर हमने एलिमेंट्स पढ़ा था देन सी एफेल कॉम्पेक्ट फ्लोरेसेंट लेंप लेंड लाइट अमिटिंग डायोड उसके बाद हमने क्या था आई एसाई मार्क कि ब्यूरो ऑप इंडियन स्टेंडर्ड जो हमारे अप्लाइंस हो इलेक्ट्रिक शर्केट की डेमिज को बचाता है उस सेट्टी डिवाइस को फ्यूज बोलते है कि उसके बाद हमने एमसीवी पड़ा था मसी भी मीनियेच्चर सर्केट ब्रेकर वो भी ख्यूज की तरहीं काम करते हैं एक स्विच होता है धैं हमने किया ता शोट्स-र्केट यह वो टॉपिक से जो हम अलड़ी डिसकस कर चुके हैं आज जो हमारे टॉपिक रहेंगे वह रहेगा मैगनेटिक इफटोफ करन्ट चलिए करते हैं कि में होता क्या है मैगनेटीक इफटोफ अब आज एक एक्सपरिमेंट हम करेंगे उसमें देखेंगे कि जैसे ही वायर की थ्रू करण्ट पास होता है तो उसके चार और एक मेगनेटिक फील्ड बन जाता है मेगनेटिक फील्ड के होते हैं जिसमें मेगनेटिक इफेक्ट को हम अबजर्व कर सकते हैं यानि कि यहां पर हमारे पास कोई दूसरा मैगनेट तो नहीं है क्या है एक वायर के थ्रू इलेक्ट्रिक करण्ट है तो चोटे से एक्सपेरिमेंट से हम यह कंक्लूजन निकालेंगे कि इस वायर के अंदर से जब हमने करण्ट को पास किया तो इसके चार और एक मेगनेटिक फील्ड बन गया यानि कि मेगनेट की तरह बिहेव करती है तो इस उपड़ेव करना स्टार इस इफेक्ट को हम कहते हैं कि मेगनेटिक इफेक्ट ओफ इलेक्ट्रिक करन्ट सब्सक्ते एक्टिविटी 14.5 टेकर और ट्रे ओंशाइड एदिसकार्ड़ेड मैच बोक्स मैच बोक्स चंदर की वीगत्रे होती है जिसमें मैच चीक होती है घ निकाल लेंगे उसको लेंगे रैप एंड इलेक्टिक वाइर अप्यू टाइम अराउंड दा कार्डबोर ट्रे जिस तरह से 14.17 में देखे बेटा डाइग्राम में क्या किया हुआ है कि एक मैच बॉक्स एक वो ट्रे निकाल ली हमने जिसमें मैच्टिक होती है और उसके चारों से कोईल की फॉम में ने कोपर वायर को वाउंड कर दिया और उसके एक एंड को हमने कि सेल के नेगेटिव टर्मिनल से टैच कर दिया और दूसरे एंड को यह किसका सिंबल है बल्ब और दूसरा किसका सिंबल है स्विच यानिकि ओपन स्विच तो यह हमारे पूरा सरकेट कंप्लेट हो गया है और मैच बोक्ती जो ट्रे थी उसके हंदर हमने रख देख कंपास निडल इस तरह से लैब में आप लोगों ने देखा है चोटी सी कंपास निडल होती है कंपास क्या प्रोपरेटी कंपास करती है हम उसको जितना मर्जी टर्ण करें हमेशा ही वह नोर्थ और साब डारेक्शन दिखाएगी तो यह हमारा सरकिट कंप्लीट है पिर से मैं सर्केट को करता है एक सेल लिया हमने एक जो मैस्टिक की जो ट्रे है बॉक्स से निकाल के वो लिये उसके अंदर रखी हमने compass needle, उसके उपर क्या कि है हमने copper wire को wound किया है और उसका दूसरा जो end है, वो एक bulb से connect किया है और switch से connect किया है Place a small compass needle inside it उसके अंदर हमें compass needle रखते हैं Now connect the free end of this wire to an electric cell through a switch as shown in a figure जिस तरह से figure में दिखाया हुए, बिलकुल इसी arrangement के साथ हम उसको एक switch से connect करेंगे, cell और switch के साथ clear है बेटा, क्या अभी तक इसके अंदर कोई current flow कर रहे है No, why? बिलकुल first lecture में हमने discuss किया था open circuit, close circuit, किस type का circuit है ये It is an open circuit, क्योंकि अभी तक switch जो है वो open position में है, तो ये open circuit है इस circuit के through अभी कोई current flow नहीं कर रहा है कब flow करेगा? जब ये close circuit हो जाएगा कब होगा close circuit? जब हम इस switch को own position में ले आएंगे तो ये हो जाएगा close circuit और इसके जो cell का positive terminal है जो बड़े वाड़ी लाइन है, positive terminal से लेके negative terminal तक क्या करेगा? current flow करेगा तो अभी ये open circuit है, कोई current flow नहीं कर रहा है हम क्या करेंगे? एक्सपरिमेंट के लिए इस switch को own position में लेके आएंगे ताक कि wire के through current flow करे और जैसे ये wire के through current flow करेगा तो क्या होगा? जो wire है, ये एक magnet की तरह behave करना start कर देगी और जो compass needle हमने रखी वी है matchbox tray के अंदर, उसमें क्या होगा? उसमें deflection आ जाएगी अगर compass needle के अंदर deflection आती है तो वो deflection क्या show करती है? कि इसके चार और यहाँ पे कोई न कोई magnetic field है क्या यहाँ पे कोई दूसरा magnet है? नहीं तो क्या है यहाँ पे? wire के through current तो इस experiment से ये conclusion निकलेगा कि इस wire के through जब current पास होता है तो ये खुद एक magnet की तरह behave करती है और उसी effect को हम नाम देंगे magnetic effect of electric current note the direction in which the compass needle is pointing अभी तक switch off position में है कोई current flow नहीं कर रहे तो जो compass needle की direction है वो कहाँ पे होगी? north and south तो इस भी आपार मैगनेट नियर कमपास निडल कमपास निडल के नजजीग हम बार मैगनेट को लेके आएंगे observe what happens अब जब हम बार मैगनेट को लेके आते हैं वो तो खुद मैगनेट है और कमपास निडल भी एक मैगनेट है तो क्या होगा उसमें? ओबिसली deflection आएगी नाओ वाइल वाचिंग दा कमपास निडल केरफुली अब क्या करें हम जो स्विच है उसको ओन पोजिशन में लेके आजेंगे पहले हमने उसको ओन पोजिशन में किया था देखा क्या उसमें को डिफलेक्शन आती है अब उसको दुबारा से ओपोजिशन में लेके जाएंगे क्या कंपास निडल अपने इसल पोजिशन पहाती है तो यह स्विच को ओन किया क्या को करते ही याईर के थुक्र स्कुरू करेगत वायर थुक्रणि ठ्लो करेंग तो वायर वहां पे हमने compass needle रखी हुई है उसके अंदर क्या आएगी deflection आएगी अगर उसके अंदर deflection आएगी तो यह क्या show करता है कि wire behaves like a magnet when current is flowing through it जब उसके through current flow करता है तो वो wire एक magnet की तरह behave करती है ऐसा क्यों कहां हमने क्योंकि compass needle के अंदर deflection आ जाती है और compass needle में deflection तब ही आएगी जब उसके आसपास कोई magnet होगा अब क्योंकि वहाँ कोई magnet नहीं है सिरफ एक wire है जिसके through current है तो वो wire ही है जो एक magnet की तरह behave करती है इसी effect को हम कहते हैं magnetic effect of electric current does the compass needle come back to its initial position yes जब हम उसको switch off कर देंगे circuit को तो circuit के through कोई भी current flow नहीं करेगा अब जो wire है वो magnet की तरह behavior नहीं करेगी तो जो compass needle है वो अपनी initial position पे आ जाएगी repeat the experiment a few times इसको 2, 3, 4 times हम क्या करेंगे repeat करेंगे what does the experiment indicate क्या indicate करता है the experiment indicate that when the current is flowing through a wire it behaves like a magnet जैसे ही wire के through current flow करता है वो किसकी तरह behavior करना start कर देती है magnet की तरह और इसी effect को हम कहते है magnetic effect of electric current तो बेटा अब आपको बिल्कुल अच्छे से clear हो जाना चाहिए कि जब wire के through current pass होता है किसी भी conducting wire के through हम electric current को pass करते हैं तो कौन-कौन से effect वहां पर आते हैं first one वहां पर heat produce होती है चाहिए कम amount में produce हो चाहिए ज्यादा amount में produce जुरूर होगी और दूसरा effect जो आज हम discuss कर रहे हैं क्या है magnetic effect वो magnet की तरह behaves करती है तो यह domain effect है किसी भी conducting wire के जब current उसके through pass होता है कि वी नो डेक्ट नीडल अग्पास इस टाइनी मैगनेट जो कम पास की जो नीडल है वो टाइनी मैगनेट होती है which point in north-south direction वो हमेशा ही north-south direction में point करती है तो यहां पर आपका एक one mark सा question भी मन जाते है कि what is compass needle तो आप कह सकते हैं compass needle is a tiny magnet which point in north-south direction यह IT बन गई है यहां पर तो आप इसको underline भी कर सकते हैं आपकी बुक के अंदर और बेटा जैसे कि पहले भी मैं कह चुका हूं जब भी आपकी classes होती है आपकी notebook एक pen और बुक आपकी हमेशा साथ में होनी चाहिए तो अंडर लाइन देज जब हम एक magnet को इसके नजदीक लेक आते हैं तो इसकी जो needle है वो इफ्लेक्ट हो जाती है six standard में आप थोटा सा रिवाइज कीजिए six standard में कैसे किया था magnet वाड़ा एक chapter आपका आया था different different types के magnet आप वहाँ पर पढ़ चुके हैं उसके effect आपने पढ़े दे north and north pole repel south and south pole repel north and south pole attract यह जब six standard में आप कर चुगे हैं कि जो like pole होते हैं वह repel करते हैं और जो unlike pole होते हैं वह attract करते हैं तो यहां पर भी दो magnets बन चुगे एक तो magnet हम लेके जाएंगे और एक compass needle वो खुद एक tiny magnet है इसलिए उसके इंदर deflection आती है we have also seen that compass needle get deflected when the current flow in a nearby wire इस experiment में हमने क्या देखा जब उसके पास जो वायर है उसके थूरू current flow करता है electric current flow करता है तो compass needle में deflection आती है बिल्कुल वैसे deflection आती है जैसे कोई magnet उसके पास लेके आने के बाद deflection आएगी can you connect the two observation क्या इन दो observation का connect कर सकते हैं yes कैसे connect कर सकते हैं we can say that when the current is flowing through the wire it behaves like a magnet so can you connect the two observation when the current flow through a wire does the wire behaves like a magnet yes when the current flow through a wire it behaves like a magnet तो जैसे ही wire के थूरू current पास होता है electric current flow होता है वो वायर एक magnet की तरह behave करना start कर देती है इसी effect को हम कहते हैं magnetic effect of electric के current तो यह जो छोटा से experiment हमने activity जो हमने की है इसमें हमने यही दिखाया है कि वायर के थूरू जब current पास होता है तो एक magnet की तरह behavior करती है इस इस वाट आ साइंटिस्ट कार्व हैंस Christian Ostrade और सो वंडर्ड तो हैं Christian Ostrade वो साइंटिस्ट थे जिनोंने फास्टाइम इस effect को उपज़रू किया था और इसी effect को हम Ostrade experiment भी कहते हैं यह जो experiment हमने किया ना कौन से experiment की एक compass needle ली एक match stick की जो ट्रे थी उसके अंदर रख्के उसके उपर एक wire को wound किया और उसको एक cell से connect किया और उसमें से क्रंट फ्लो किया जैसे क्रंट फ्लो करता है compass needle के अंदर deflection आती है क्योंकि एक scientist से hence Christian Ostrade जिनोंने experiment किया था तो इसी लिए इस experiment का नाम Ostrade experiment भी है इसी experiment को Ostrade experiment भी कहा जाता है या Ostrade effect भी कहा जाता है कि he was the first person who noticed the deflection of the compass needle every time the current pass through the wire उन्होंने इस activity को इस experiment को कहीं टाइम रिपीट किया तो जितने भी टाइम उसने उन्होंने रिपीट किया उन्होंने क्या देखा कि जो compass needle है जैसे ही हम wire के through current pass करते हैं उसके अंदर deflection आती है यहीं से उन्होंने conclusion निकाला कि wire के through जब current pass होता है तो वो एक magnet की तरह behave करती है और उस effect को नाम दिया गया magnetic effect of electric current magnetic effect of electric current this is what a sign so when electric current pass through a wire it behaves like a magnet this is the magnetic effect of electric current तो बेटा यहां से आप आपकी जो IT है important term magnetic effect of electric current इसकी definition को mark कर सकते है when electric current passes through a wire it behaves like a magnet this is the magnetic effect of electric current यहां तक mark करेगे नेक्स जबेटा in fact an electric current can be used to make a magnet तो electric current को एक magnet बनाने में भी हम यूज कर सकते हैं do you find it too surprising क्या यह थोड़ा surprising लगता है let us try it out चलो इसको भी try करते हैं तो उससे पहले look at the figure 14.19 an electromagnet इस diagram को बेटा आपने electromagnet की जो डेफिनेशन में बताऊंगा उसके साथ आपने डाइग्राम ड्रो करना है an electromagnet चलिए पहले इसको explain करते हैं इसको अच्छे से समझना है कि यह कैसे electromagnet है देखिए हमने क्या लिया है एक nail ली है iron nail जो screw होता है iron nail और उसके ओपर copper wire को wound गिया है जिस तरह से diagram में आप देख पा रहे हैं copper wire को उसके ओपर लपेड दिया है हमने उस copper wire का एक end हमने switch के साथ connect किया है और दूसरे end को हमने जो हमारा cell का positive terminal है उसके साथ connect किया है अब switch का जो दूसरा end है उसको cell के negative terminal से connect किया है और switch कौन सी position पे है own position पे तो circuit कैसे है हमारा close circuit अगर close circuit है तो इसके तुरू क्या पास होगा क्रंट पास होगा जैसे इसके तुरू क्रंट पास होगा पेटा यह जो iron nail हमने ली है it behaves like a magnet यह iron nail एक magnet की तरह behave करना start करेगी और इसी को हम कहेंगे electromagnet यह जो iron nail है effect को नाम हमने क्या दिया था magnetic effect of electric current बट क्योंकि इस time हमने एक iron का piece लिया है iron nail ली है हमने तो जो iron nail है to iron nail itself become a magnet क्यों वो magnet बन जाएगी देखिए बेटा ध्यान से जो हमने copper wire ली है उसके तुरू क्या पास होगा current पास होगा current पास होगा तो वो magnet की तरह behave करेगी अब उसके अंदर हमने iron nail रख दिए वो सारा magnetic effect इसमें चला जाएगा iron nail की अंदर और iron nail अब itself a magnet की तरह काम करेगी इसको हम कहते हैं electro magnet definition मैं लिक वाँगा आपको उसके साथ आपने यह diagram भी draw करना है an electro magnet electro magnet activity 14.6 टेक अराउंड टेक अराउंड 75 सेंटिमेंटर लॉंग पीस ओप इंसुलेटिड flexible wire and an iron nail एक iron nail हम लेंगे और एक insulated copper wire लेंगे insulated copper wire होता है जिसके ओपर कुछ coating की हुई होती है प्लास्टिक की coating हो या किसी दूसरे कोई paint वगारा सा होता है जिसको हम enameled बोलते हैं या cloth की covering भी हम कर सकते हैं ठीक है इस तरह की wire हम लेंगे say about 6-10 cm long iron nail और उस पे copper की wire को wound करेंगे जैसे diagram में दिखाया गया था wind the wire tightly around the nail in the form of a coil coil की form में हम wire को उस पे wound करेंगे connect the free end of the wire to the terminal of the cell through a switch अब हम उस wire का एक end किस से connect करेंगे cell से किसके थूरू switch के थूरू connect करेंगे place some pin on the near end of the nail diagram में भी आप देख सकते ज्यान से कि जो दूसरा end है nail का pointed end उसके नजदीख हमने यह देखो pin रख्यूई है iron pin क्यों magnet क्या करेगा iron pin को attract करेगा तो अगर यह magnet बन जाता है हमारी iron की जो हमने nail ली है तो वो क्या करेगी iron pin को attract करेगी तब ही हमें पता लगेगा कि जो हमारी यह जो nail है यह magnet बन चुकी है प्ले संपिन ओन दा नियर एंड अब दा नेल नाओ स्विच ओन दा करेंट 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 को जो स्विच है उसको ओन पोजीशन में लेके आएंगे और उसके अंदर हमने क्या रखा हुए iron nail तो वह iron nail भी magnet बन जाएगा दूदा पिन क्लिंज तुदा टिप ऑफ दा नेल क्या पिन जो है नेल की टिप के साथ अटेच हो जाती है स्विच ओन करने के बाद क्या अभी वह iron की जो पिन ती वह उस iron nail के साथ अटेच है तो फस्ट का आंसर आएगा पेटा यस कि पिन जो है वह क्लिंज करेंगी दूसरा जो क्वेश्च ओप करने के बाद पिन अब उसके साथ अटेच है नहीं रहेंगी क्यों क्योंकि जैसे ह अयह नहीं करेगा करंट नहीं करेगा अब इन हमने यूज किये कैई वो एक तरह बिहाँ करेगी दो श्कुरूब पास होगा जोग दो एलेक्ट्रिक रान्ट जरेक्ट को स्विच हम सुच आप करेंगे the coil generally looses its magnetism जो उसका magnetism है जो magnetic effect है उसको वो क्या करेगी looze करतेगी such coil are called electro magnets तो ऐसी coil को हम कहते है electro magnet तो बेटा इस paragraph से आप electro magnet की definition को underline कीजिए कहां से करेंगे the coil behave like a magnet when electric current flow through it the coil behave like a magnet when electric current flow through it जहां तक underline करने है उसके बाद such coils are called electro magnets such coils are called electro magnet तो ये electro magnet भी definition रहेगी बेटाप the coil behaves like a magnet when electric current flow through it such coils are called electro magnet इस तरे की coils को electro magnet कहते हैं the electro magnet can be made very strong and can lift very heavy loads electro magnet को हम बहुत strong बना सकते हैं और वो बहुत है to separate magnetic material from the junk जिसे इलेक्टर मेट्रों को जते हैं वहाँ से magnetic material को सेपरेट करने में यूज किये जाते हैं क्या होता निकल कोबाल्ट यह कहीं सारी चीजीं हमारे पास मैटल थे जो आईरन की मैगनेट की तरब अट्रेक्ट हो जाते हैं तो ऐसे मैटीरियल को सेप्रेट करने के लिए हम मैगनेट को यूज करते हैं यहां पे बेटा जो हम अब डिसकस करें न यह टोपिक बनेगा आपका यूजी जो मैगनेट तो फस्ट यूज है टाइनी एलेक्ट्रो मेगनेट टू टेक आउड स्मॉल पीसिज और मेगनेटिक मैटिरियल गाट है एक्षिदेंटली पॉलन इन दा आई कहीं बार क्या होता है आइज के अंदर कुछ आयरन का पीज या कुछ ऐसी पीसिज चले जाते हैं तो डोक्टर क्या करते हैं एलेक्ट मैगनेट को यूज कर गे उन टाइनी पीसिज को निकालते हैं आई इसके अंदर से तो यह सेकिंड आपका यूज हो गया फस्ट यूज क्या था एलेक्ट्रो मैगनेट आर यूज तो सेपरेट मैगनेटिक मैटिरियल फॉम दा जंक सेकिंड यूज है डोक्टर यूज कामरे clicked कि से ही फिलिए वो रहे गा मैनी टोई और और एलेक्ट्रो मैगनेट इनीच MRI बहुत सारे जो बच्चों के है इन इलेक्ट्रिक बेल इलेक्ट्रिक बेल के अंदर भी इलेक्ट्रो मेगनेट यूज होता है तो जो हमारी बेल होती है इलेक्ट्रिक बेल उन सभी के अंदर इलेक्ट्रो मेगनेट लगा हुआ होता है ठीक है तभी वो रिंगिंग साउंड प्रड्यूज करती है फिगर 1420 शो दा सरकेट ओवन इलेक्ट्रिक बेल इट कंसिस्ट ओपे कोईल अप वाइर वाउंड़िट ओन आयरं विए एक आयरं पीस के लेए आप कोईल को वाउंड किया हुए जैसे कि अभी अक्टिविटी में Prime लेकर उस पर हमने कोईल को वाउंड किया और जैसे वहा से करेंट पास हुआ तो आइरन ने बहें लाइक मैगनेट अब भी हमने ऐसे किये ठीक है आइरन के पीसी जे उस पर हमने को वाउंड किया हुए जो कोईल है वो इलेक्ट्रो मैगनेट की तरह बिहेव करेगी एंड आइरन स्ट्रेप विदे हैमर एट वन एंड इसके लिखाई देरी ना जो बेल टाइप जो दिखाई देरी है उसके नजदीग एक छोटा सा हैमर है जैसे ही इस कोईल के तुरू क्राइब को लगा रहे है जैसे ही उस कोईल के तुरू क्या होगा करंट पास होगा तो वो किसकी तरह भी एव करेगी एलेक्ट्रो मैगनेट की तरह इट देन पूल दा आइरन स्ट्रेप फिर वो आइरन स्ट्रेप को अपनी तरह अट्रेक्ट करेगी इन दा प्रोसेस दा हैमर एट दा एंड ओफ दा स्ट्रेप स्ट्राइक दा गोंग ऑफ दा बैल तू प्रिद्यूज अ साउंड तो डाइग्राम पर देगे तो क्या होगा जैसे ही एलेक्ट्रो मैगनेट की तरह बिहेव करेगी कोईल तो जो यह हैमर है वो किस पे स्ट्रा साँड ठोबैनेट को बिलो स्रैपिटेश फित आल्सो ब्रेग दा सारटै डिसेजर फिसर एंड ऐघ्रोंगर अट्रेगों कारिगा मैश्चरी सुर्टत Community अधर घ्र गि करेगी-धोरि खित और चाब दार्र एगर तो फो स्कुर्यरा है बीए डबल जू एक्ड पूस्ट से मेटा लेटेंट साइड में आपको एक्स्ट्रू दिखाई दे रहा है वापिस से इस पर आ जाई है फिर क्या होगा दोबारा से इलेक्ट्रो मैगनेट इसको ट्रेक्ट करेगा तो यह गोंग को जाके स्ट्राइक करेगी यही चलता रहेगा जब स्विच को प्रेस करते रहेंगे इस कंप्लेट दा सर्केट दा करन्ट फ्लो दा कोईल एंड हैमर स्ट्राइक गोंग अगें अब सरकेट फिर से कंप्लेट हो जाएगा फिर से वो कोईल इलेक्ट्रो मैगनेट बन जाएगी इस प्रेस इस प्रेस्ट इंपिक सक्सेशन दा हैमर स्ट्राइक गोंग अबरी ताइम दा सरकेट इस प्लेट इस इस हाओ दा बेल रिंग यह पूरा प्रोसे एक बार फिर से में इनको प्रिक रिकाप कर बाजेता हूं सबसे पहले हमने किया है मेगनेटिक इफेक्ट ओप इलेक्ट्रिक करंट की वायर के थूँ जब करंट पास होता है तो वह एक मेगनेट की तरह बिहेव करती है इसको हम कहते हैं मेगनेटिक इफेक्ट ओप इलेक्ट्रिक करंट है शेकिंड पढ़ा हमने इलेक्ट्रो मेगनेट जब एक आईरन के पीस पे हम कोपर की वायर की कोईल बना कोपर वायर की जो कोईल यह उसको वाउंड करते हैं और उसके थूंट फास करते हैं तो आईरन का पीस मेगनेट की तरह बिहेव करता है उसको हम कहते हैं इलेक्ट्रो मेगनेट उसको वेल को हम कहेंगे इलेक्ट्रो मेगनेट उसके बाद हमने इलेक्ट्रिक बेल की वरकिंग पढ़ी है बेटा और क्या पढ़ा था हमने यूजीज ओफ इलेक्ट्रो मेगनेट इलेक्ट्रो म झाल झाल